नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। गंगा दशहरा क्यों मनाया जाता है, क्या है इसका धार्मिक और पौराणिक महत्व? नारद पुराण के अनुसार ज्येष्ठ मास को मंगलवार के शुक्ल पक्ष में दसवीं तिथि को हस्त नक्षत्र में जाह्नवी का पहाड़ों से मृत्यु लोक में अवतरण हुआ। इस दिन वह आद्य गंगा स्नान करने पर दस गुना पाप हर लेती है। तो आज के दिन गंगा स्नान जरूर करें। ब्रह्म पुराण के अध्याय तिरसठ के अनुसार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि दस पापों को हरती है, इसीलिए इसे दशहरा कहा गया है। उस दिन जो लोग अपनी इंद्रियों को बस में रखते हुए भगवान श्री कृष्ण, बलराम और सुभद्रा देवी का दर्शन करते हैं, वे सब पापों से मुक्त होकर विष्णु लोक को जाते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार दशहरा के दिन दशाश्वमेध घाट पे दस प्रकार स्नान करके शिवलिंग का दस संख्या में गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य और फल आदि से पूजन करके जो रात्रि को जागरण करता है उसे अनंत फलों की प्राप्ति होती है। स्कंद पुराण के अनुसार ज्येष्ठ शुक्ल दशमी संवत्सर मुखी मानी गई है। इसमें स्नान और दान विशेष करके करना चाहिए। किसी भी नदी पर जाकर पूजा जरूर करें और तिलोदक से तर्पण अवश्य करें। ऐसा करने वाला महापातकों के बराबर के दस पापों से छूट जाता है। वराह पुराण में लिखा हुआ है कि ज्येष्ठ शुक्ला दशमी बुधवारी में हस्त नक्षत्र में श्रेष्ठ नदी स्वर्ग से अवतीर्ण हुई थी। वह दस पापों को नष्ट करती है, इस कारण उस तिथि को दशहरा कहते हैं। ज्येष्ठ मास, शुक्ल पक्ष, बुधवार, हस्त नक्षत्र, गर आनंद, व्यतिपात, चंद्रमा का कन्या राशि में होना, वृषभ में सूर्यदेव का होना, इन दस योगों में मनुष्य स्नान करके सब पापों से छूट जाता है। भविष्य पुराण के अनुसार जो मनुष्य दशहरा के दिन गंगा के पानी में खड़ा होकर दस बार गंगा स्त्रोत को पढ़ता है, वह चाहे दरिद्र हो चाहे असमर्थ हो, वह गंगा जी की कृपा से सभी पापों से छूटकर सुख समृद्धि और ऐश्वर्य का आशीर्वाद पाता है। स्कंद पुराण के काशी खंड के अनुसार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में हस्त नक्षत्र युक्त दसवीं तिथि को स्त्री हो या पुरुष भक्ति भाव से गंगा जी के तट पर रात्रि में जागरण करे और दस प्रकार के दस दस सुगंधित पुष्प, फल, नैवेद्य, दस दिए और दसांग धूप के द्वारा बुद्धिमान पुरुष श्रद्धा और विधि के साथ दस बार गंगा जी की पूजा करे। गंगा जी के जल में घृत सहित तिलों की दस अंजलि डाले। फिर गुड़ और सत्तू के दस पिंड बनाकर उन्हें भी गंगा जी में डाले। यह सब कार्य मंत्र द्वारा होना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमः शिवाय नारायणे दशहराय गंगाय स्वाहा। यह बीस अक्षर का मंत्र है। गंगा जी के लिए पूजा, दान, जप, होम सब इसी मंत्र से करने योग्य है। इस प्रकार मंत्रोच्चारण के द्वारा धूप, दीप आदि समर्पित करते हुए पूजा करके शिव जी का, विष्णु जी का, ब्रह्मा जी का, सूर्य का, हिमवान पर्वत का, राजा भागीरथ का भली भांति पूजन करे। दस ब्राह्मणों को आदरपूर्वक दस सेर तिल दे।
इस प्रकार से पूजा करके दिन भर उपवास करने वाला पुरुष दस पापों से मुक्त हो जाता है। दस पाप कौन कौन से हैं, आइए जानते हैं। बिना दी हुई वस्तु लेना, निषिद्ध हिंसा, पर स्त्री संगम, ये तीन प्रकार का दैहिक पाप माना गया है। कठोर वचन मुंह से निकालना, झूठ बोलना, सब और चुगली करना और अंट-संट बातें करना, ये वाणी से होने वाले चार प्रकार के पाप हैं। दूसरों के धन को लेने का विचार करना, मन से दूसरों का बुरा सोचना, असत्य वस्तुओं में आग्रह रखना, ये तीन प्रकार के मानसिक पाप कहे गए हैं। तो इस प्रकार से दान पूजा और व्रत करने वाला पुरुष दस जन्मों में उपार्जित इन दस प्रकार के पापों से निस्संदेह छूट जाता है। तो बोलिए पतित पावनी माँ गंगा की जय। कमेंट बॉक्स में माँ गंगा की जय अवश्य लिखें और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर व सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।